केम छो पब्लिक। तो आज हम करने वाले हैं जे डबल ई 2024 में पूछा गया प्रोबेबिलिटी चैप्टर का एक क्वेश्चन। तो देखते हैं कौन सा क्वेश्चन हमको दिया गया है। तो आज हमको क्वेश्चन दिया हुआ है कुछ ऐसा, bag A contains 3 white and 7 red balls. एक बैग है ए जिसको नाम दिया है, उसमें 3 white बॉल है, 7 red balls है। And B bag containing 3 white and 2 red balls. दूसरा बैग है हमारा जिसको नाम दिया है बी, जिसमें 3 white कलर के बॉल्स है एंड 2 रेड कलर के बॉल्स है। One bag is selected at random. सबसे पहले हमको क्या करना है, दो बैग है ए एंड बी, दो बैग में से एक बैग को चूज करना है। And a ball is drawn from it, यानी उसमें से एक बॉल निकालना है। The probability of drawing the ball from a bag A, यानी कि बैग ए में से वो बॉल निकलेगा एंड बॉल किस कलर का होगा, वो white कलर का होगा। उसकी प्रोबेबिलिटी क्या होगी इन चारों में से, वो हमको फाइंड करना है। तो इसको सॉल्व करेंगे हम यूजिंग द बेस थियरम। तो देखते हैं कैसे सॉल्व करेंगे हम। सबसे पहले तो यहाँ पे जो डिटेल गिवन है वो लिख लेते हैं। दो बैग है हमारे पास, दो बैग बना लेते हैं। ये हो गया ए बैग, ये हो गया सेकेंड वाला बी बैग, ये ए एंड ये बी। चलिए क्या क्या डिटेल और गिवन है। ए में क्या है, 3 white बॉल है, 3 white ball and 7 red ball, यानी कि 7 red ball. Bag B में 3 white बॉल है एंड 2 रेड बॉल्स, यानी कि 2 red balls. चलिए, one bag is selected at random, दोनों में से एक बैग सिलेक्ट होगा एंड हमको सिलेक्ट करना है। The probability of drawing from bag A, यानी कि वो जो बॉल निकालेंगे white कलर का वो ए में से होगा, उसकी प्रोबेबिलिटी क्या होगी वो हमको फाइंड करना है। तो सबसे पहले white के लिए यहाँ पे टोटल बॉल कितने हैं, 10, यहाँ पे टोटल बॉल कितने हैं, 5, यानी कि white को सिलेक्ट होगा, यानी कि प्रोबेबिलिटी ऑफ white सिलेक्ट होने की प्रोबेबिलिटी क्या है यहाँ पे थ्री बाई टेन, एंड यहाँ पे white सिलेक्ट होने की प्रोबेबिलिटी क्या है थ्री बाई फाइव, टोटल है 5, 3 white है उसमें से। चलिए इसको कैसे सॉल्व करेंगे हम using the Bayes theorem. Bayes theorem के लिए हमको पता है कि यहाँ पे हम दो केस ले लेते हैं। सबसे पहले दो केस है तो चार सर्कल बनाएंगे हम। इसको नाम दे देते हैं हम ई वन, इस पॉइंट को नाम दे देते हैं ई टू, इसको नाम दे देते हैं ई एंड इसको नाम दे देते हैं ई। अभी ये E one and E two क्या है, E one and E two हमारा है दो बैग, यानी कि ये है बैग ए एंड ये है बैग बी। चलिए इन दोनों पॉइंट को कनेक्ट कर लेते हैं, इन दोनों पॉइंट को कनेक्ट कर लेते हैं और इन दोनों को भी कनेक्ट कर लेते हैं। ये है हमारा ए एंड बी और ई है हमारा white बैग, यानी कि white बॉल जो कि सिलेक्ट होगा, यानी कि ई है हमारा white बॉल। चलिए सबसे पहले हमको क्या करना है, दो बैग में से एक बैग सिलेक्ट करना है। इसका मतलब ये हुआ कि दोनों के सिलेक्ट होने के चांसेस कितने हैं, फिफ्टी फिफ्टी परसेंट, यानी कि one by two, one by two. दोनों के सिलेक्ट होने के चांसेस कितने हैं, हाफ एंड हाफ। अगर मान लीजिए कि ए बैग सिलेक्ट हुआ तो उसमें से white निकलने के चांसेस कितने हैं, white कितने हैं तीन, टोटल कितने हैं टेन, यानी कि उसमें से white निकलेंगे उसके चांसेस है थ्री बाय टेन। उसी तरह से बी बैग में से white बॉल सिलेक्ट होगा उसके चांसेस कितने हैं, white है थ्री, टोटल है फाइव, यानी कि थ्री बाय फाइव। अभी क्वेश्चन क्या है, the probability of joining from bag A, A मतलब इवन में से सिलेक्ट होगा, यानी कि हमको फाइंड करना है probability of E one by E. ये बेस थियरम को यूज करके हमने किया है, यूजिंग द बेस थियरम। तो बेस थियरम की फॉर्मूला पता है, probability of E one by E is equal to probability of E one into probability of E by E one upon probability of E one into probability of E by E one plus probability of E two into probability of E by E two. चलिए सभी की वैल्यू हमको पता है, पुट कर लेते हैं तो क्या मिलेगा। यहाँ पे देखिए ई वन क्या है, हाफ, यानी कि one by two into E by E one यानी कि थ्री बाय टेन। सेम यहाँ पे क्या आएगा नीचे की side, one by two into three by ten plus one by two into three by five, one by two into three by five. Simplify कर लेते हैं तो ये हो जाएगा three by twenty upon three by twenty plus three by ten. यहाँ पे एलसीएम ले लेते हैं, three by twenty upon three plus six upon twenty, twenty twenty cancel out, three upon three plus six nine, यानी कि ये हो जाएगा थ्री से कैंसिल आउट, यानी हमारा आंसर हो जाएगा वन बाय थ्री। यानी कि हमको जो पूछा गया था कि बैग ए सिलेक्ट होगा और उसमें से white बॉल निकलेगा, उसकी प्रोबेबिलिटी है वन बाय थ्री, यानी कि हमारा ऑप्शन नंबर हो जाएगा यहाँ पे थ्री।